Hey guys in this video I am breaking down the best monitors in 2022 So guys आप एक ऐसा monitor चाहते हैं जो कि आपके budget के साथ साथ आपको bezel-less design, IPS panel, refresh rate and most important eye care protection देखने को मिल चाहे क्योंकि इस feature के बिना आप ना ही gaming कर सकते हैं और ना ही other multitasking work perform कर सकते हैं So don't worry, आज की इस video में आपकी सारी बातों का ध्यान रखते हुए List में ऐसे ही 6 monitors को लिया है जो कि around 10,000 rupees की price range में आपको Amazon पर देखने को मिल चाहेंगे So video man तक बने रहना बागी channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कर दीजिए जिससे कि आपको इसी तरह की videos देखने को मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस video को So guys list में एट नमर 6 पे आने वाला monitor आपको Lenovo की तरफ से L-Series देखने को मिलता है अभी guys ये एक Full HD IPS Ultra Slim monitor है जो कि 24 इंचीज दिस्पले के साथ में आता है Design and build equality आप देखी सकते हैं एकदम premium and ergonomic look की आपको provide करता है बाकी monitor के back side में आपको HDMI port, VGA connector, audio output and power connector जैसे connectivity options देखने को मिल चाहेंगे Brightness यहाँ पे आपको 250 nits की देखने को मिल जाती है और ये एक anti-glare display के साथ में आता है जिसमें आपको 178 का viewing angle देखने को मिल चाहेगा 75 Hz की यहाँ पे आपको refresh rate देखने को मिल जाती है जो कि AMD FreeSync Technology के साथ में आता है बाकी response time यहाँ पे आपको 4 millisecond का देखने को मिलता है जो कि इस price range के साथ से sufficient है अब बात करें इसकी price की तो ये आपको around 11,800 रूपीज में Amazon पर देखने को मिल चाहेगा So guys इस price range में अगर आपको एक 24 inches का ultra slim monitor खरीना है तो आप इसे consider कर सकते हैं लिंक नीचे description में डाल रखिये वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते हैं अभी गाइस लिस्ट में at number 5 पे आने वाला monitor आपको Acer की तरफ से QG24 1Y देखने को मिलता है आपको पताए होगा Acer काफी अच्छा brand है और ये एक VA panel full HD gaming monitor है इसमें आप इसकी design देखी सकते हैं proper gaming look की आपको provide करता है connectivity में यहाँ पे आपको 2 HDMI ports, 1 VGA and power connector देखने को मिल जाता है बाकी ये भी AMD Freezing technology के साथ में आता है जिसमें आपको 75 Hz की refresh rate मिल जाती है and 1 millisecond का response time देखने को मिल जाएगा बाकी brightness यहाँ पे आपको 250 nits की देखने को मिल जाती है जो की gaming के साब से एकदम sufficient है and सबसे बड़ी बात यहाँ पे आपको eye care protection मिल जाती है जिससे आप काफी time तक gaming या अदर multitasking work easily perform कर सकते हैं अब बात करें इसकी price की तो यह आपको around 10,000 रूपीज में Amazon पर देखने को मिल जायेगा so guys अगर आपको 10,000 रूपीज की price range में full HD VA panel वाला monitor खरीदना है तो आप इसे consider कर सकते हैं link नीचे description में डाल रखिए वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते हैं guys list में at number 4 पे आने वाला gaming monitor आपको AOC की तरफ से 24G 2E5 देखने को मिलता है अभी यह एक full HD IPS gaming monitor है जिसमें आप इसकी design देखी सकते हैं proper gaming look के साथ साथ premium build quality यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी refresh rate यहाँ पे आपको 75 Hz की देखने को मिल जाती है जो की adaptive free sync technology के साथ में आता है बाकी काफी अच्छा यहाँ पे आपको HDR visual picture quality देखने को मिल जाती है जिसमें आपको 3 different modes दिये वे हैं जिससे आप अपने हिसाब से color correction कर सकते हैं बाकी connectivity में यहाँ पे आपको HDMI port, VGA connector, power connector जैसे connectivity options देखने को मिल जाएंगे 1 millisecond का यहाँ पे आपको response time देखने को मिल जाता है और यह भी eye care protection के साथ में आता है जो यह यहाँ पे काफी बड़ी बात है अब बात करें इसकी price की तो यह आपको around 12,700 रूपीज में Amazon पर देखने को मिल जाएगा इस price range में अगर आपको एक अच्छे brand के साथ-साथ IPS panel and eye care protection वाला monitor घरिना है तो आप इसे consider कर सकते हैं मैंने link नीचे description में डाल रखी है वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते हैं सुगा इस हमारी इस list में at number 3 पे आने वाला monitor आपको Samsung की तरफ से देखने को मिल जाएगा सबसे पहले यहाँ पे आपको 24 इंचिस का IPS display देखने को मिलता है जो की bezel-less design के साथ में आपको एक अच्छा color picture resolution प्रोवाइड करता है बाकि सबसे बढ़िया इस price दिंच में आपको 75 Hz की refresh rate देखने को मिलती है जो की AMD Radeon FreeSync Technology के साथ में आती है गैस एक बद नौटिस करना यहाँ पे आपको e-sport gaming के अलावा नॉर्मल गेम्स लाइक GTA, PUBG जैसे कई गेम्स में काफी अच्छा experience यह आपको प्रोवाइड करता है सबसे बढ़िया यहाँ पे आपको 3-side borderless display मिल जाती है जो की इसको एक premium modern monitor बनाती है connectivity में आपको HDMI, VGA एंड एक power port देखने को मिल जाता है बात करें इसकी price की तो यह आपको around 12,000 रुपीज में Amazon पर देखने को मिल जाएगा सुगाईस अभी इस monitor की price थोड़ी high है बट offers में यह आपको around 10,000 रुपीज तक देखने को मिल जाएगा इस price range में यह monitor भी काफी best है अगर आप इसे खरीनना चाहें तो link नीचे description में डाल रखिए वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते हैं अब इस लिस्ट में नमर 2 पे आने वाला monitor आपको LG की तरफ से देखने को मिलता है यह भी 24 इंचिस का Full HD IPS monitor है आपको बता दू कि यह monitor slim design के साथ में एक premium build quality देखने को मिलती है connectivity में यहाँ पे आपको वही HDMI, VGA, DisplayPort जैसे देखने को मिल चाहेंगे बाकी AMD Freezing के साथ में यहाँ पे आपको 75 Hz की refresh rate मिल जाती है जहाँ पे LG ने 1 ms का response time claim किया है सो all over यह भी काफी बढ़िया monitor है जो कि especially video editing, gaming and other multitasking work easily perform कर सकते हैं बात करें इसकी price की तो यह आपको around 12,500 रुपीज में Amazon पर देखने को मिल चाहेगा बाकी sales में यह आपको around 11,000 रुपीज में Amazon पर देखने को मिलता है सो guys अगर आप इसे खरीदना चाहे तो link नीचे description में डाल रखिये वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते हैं guys last number 1 पर आने वाला monitor आपको Acer की तरफ से Acer Netro देखने को मिल चाता है अभी इस price range में यह हमारी list का one of the best monitor है इसमें चाहे आप high fps gaming, video editing and other multitasking work इन सभी में यह आपको काफी अच्छा experience प्रोइड करता है first of all यहाँ पे आपको 24 इंचिस की full HD IPS display देखने को मिल जाती है जिसमें AMD freezing technology के साथ में 75 Hz की refresh rate मिल जाती है बाकि literally design and build quality other monitors से काफी different and premium देखने को मिल जाती है and सबसे बढ़िया यहाँ पे आपको 250 nits की brightness के साथ में eye care protection मिल जाती है जो की guys आज के time पे हम लोगों के लिए काफी जरूरी है so guys all over यह आपकी सारी nits को पूरा करता है बात करें इसकी price की तो यह आपको around 13,000 रूपीज में amazon पर देखने को मिल जाएगा बाकी sales में यह आपको 12,000 रूपीज में देखने को मिलता है so अगर आप इसे खरीदना चाहे तो link नीचे description में डाल रखिए वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते हैं so guys monitor ख़िदने का अगर आपको कोई different criteria हो तो आप हमारी playlist को जाके check कर सकते हैं वहाँ पे आपको अलग-अलग prices के साब साफ़ी अलग-अलग monitors देखने को मिल जाएगे बाकी guys आज किस वीडियो में इतना ही हम मिलता हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ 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 में झाल झाल